Very good evening to all of you, सभी को नमस्कार। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं राजस्थान की सबसे बड़ी परीक्षा REET 2021 के ऊपर, और हम लोग बात करेंगे एल वन और एल टू दोनों के बारे में। और मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के अंतर्गत बहुत टेक्निकल वे में हम लोग चर्चा करेंगे, और एक तो Cut off के ऊपर डिस्कस किया जा सकता है, और एक जो डिस्कशन है वो ये है कि जो बीएड वाले लेवल वन में अपीयर हुए हैं उनकी क्या सिचुएशन है, उसके ऊपर हम लोग थोड़ी सी चर्चा कर सकते हैं। एक जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं बीए के, बीएड के, उनके ऊपर क्या हो सकता है उसके ऊपर भी हल्की सी चर्चा करेंगे। और ये मेरा REET के ऊपर पहला वीडियो है, और मैं आप लोगों को अपना परिचय दे दूं कि myself Dharm Singh Meena, assistant professor economics और राजकीय कला कन्या महाविद्यालय कोटा में मैं अभी कार्यरत हूँ। और on the basis of my knowledge and experience मैं आप लोगों के साथ जो है ये सारी चीज़ें शेयर कर रहा हूँ। और मैं आप सबको बता दूँ कि मैं यहाँ पर सिर्फ मेरा उद्देश्य है कि एक प्रकार से काफ़ी लोग डिमोटिवेट से फील कर रहे हैं Cut off को लेकर के, और जो एक हाइप बनाया जा रहा है उसको लेकर के, तो इसलिए पहले तो हम लोग चर्चा Cut off की ही कर लेते हैं। देखिए, लेवल वन का Cut off इस बात पर डिपेंड करता है कि बीएड वाले अलाउ होंगे या नहीं होंगे। यदि बीएड वाले अलाउ हो गए तो आप लोग तय मान के चले कि आप लोगों का जो Cut off है वो 135 के प्लस हो सकता है। उसका रीज़न भी सबके सामने है। देखिए, एक तर्क कुछ लोग देते हैं कि बीएड को लेवल वन का हिस्सा होना चाहिए क्योंकि they are upper qualification जो है उनकी है, और जो ज़्यादा क्वालिफिकेशन वाले होते हैं जैसे कि एमए वाले हैं तो उनको बीएड बीए वाली सभी एग्ज़ाम में ऑटोमेटिक ही बैठने की अनुमति मिल जाती है। एक ऐसा एक वो है कि भाई आप बीए के बाद ही एमए करोगे, लेकिन जो बीएड और एसटीसी का जो टर्म है ना, ये थोड़ा सा टेक्निकल है, दोनों की ट्रेनिंग का पैटर्न अलग है, इसलिए ये माननीय जो उच्च न्यायालय है उसके बारे में ही ये चलेगा। और मुझे लगता है कि ये विवाद अभी लंबा खिंचेगा, क्योंकि यदि जिसके भी पक्ष में या विपक्ष में ये मामला जाएगा वो लोग अभी सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे, और यदि हो सकता है कि सरकार भी इस मामले में कोर्ट का रास्ता अख्तियार करे। तो अभी हम लोग पहले तो इस विवाद को नहीं छेड़ते हैं। इस विवाद से पूर्व मैं आप सबसे ये कहना चाहूँगा कि फ़िलहाल हम ये मान के चलते हैं कि बीएड वाले इसमें शामिल नहीं होंगे लेवल वन में, और यदि बीएड वाले शामिल नहीं होते, सिर्फ मानने की बात है, बीएड वाले बुरा नहीं माने, आ, तो मेरा ये मानना है कि सामान्य वर्ग का जो Cut off है ना वो 125 तक रह सकता है जनरल का Cut off. और जो कैटेगरी का Cut off है, ओबीसी का Cut off जो है यहाँ पर 122 के आसपास रह सकता है। ये कुछ सब्जेक्ट में अलग ही अलग अलग हो सकता है, थोड़ा बहुत इसमें मार्जिन आ सकता है दो पाँच नंबर का, लेकिन किसी को डिप्रेस होने की ज़रूरत नहीं है ज़बरदस्ती 135 की हाइप बना करके। और इसके बाद जो एसटी और एससी का जो Cut off है, आ, मेरा ये मानना है कि 115 से लेकर के 120 वाले भी जो है अपना चयन पालेंगे यदि उनके ग्रेजुएशन में जो है 60 से अबव है। यहाँ पर एक चीज़ को आपको ध्यान रखना है कि आपकी ग्रेजुएशन में जो है अच्छी परसेंटेज होना ज़रूरी है, और ख़ासतौर पे राजस्थान यूनिवर्सिटी के बच्चों को यहाँ पर एक नेचुरल एडवांटेज मिलने वाला है क्योंकि उनकी परसेंटेज बाकी यूनिवर्सिटीज़ की तुलना में ज़्यादा बनती है। तो ये Cut off हम लोग सिर्फ लेवल वन का डिस्कस कर रहे थे। अब हम लोग लेवल टू की बात करें। अब लेवल टू में क्या है, सब्जेक्ट वाइज है थोड़ा सा, तो इसको थोड़ा और डेप्थ में जाकर के देखना पड़ता है। सबसे पहले तो बात करें पेपर की, तो पेपर मेरे हिसाब में हालांकि हम लोग इजी कह रहे हैं और इजी था भी और नेगेटिव नहीं होता है, तो इसलिए भी थोड़ा सा Cut off ऊपर रहता है। आ, कुछ लोग कह रहे हैं कि पेपर में धांधलेबाजी बहुत हुई थी, तो मे बी कि एक फैक्टर हो सकता है, लेकिन ये काम हमें सरकार के ऊपर छोड़ देना चाहिए। रिजल्ट आ गया है, आगे बढ़ते हैं। देखिए, यदि हम बात करें कि जो जनरल कैटेगरी है यहाँ पर, आजकल जनरल को मैं कैटेगरी इसलिए मान रहा हूँ, हो सकता है यहाँ भी देखिए एक तो ईडब्ल्यूएस भी जब कैटेगरी है और तो ये भी एक जनरल का ही हिस्सा है ईडब्ल्यूएस भी, तो जनरल के अंतर्गत मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ अगेन जो है 125 प्लस वाले जो हैं खुद को इन समझे। साइंस में ये Cut off दो तीन नंबर कम हो जाएगा। साइंस मैथ में मैं एक चीज़ बता दूं आपको, साइंस मैथ में ये Cut off जो है थोड़ा सा कम हो जाएगा। आ, जो 128, 30, 132 नंबर की कह रहे हैं वो लोग थोड़ा सा धैर्य रखें और उतना Cut off मेरे सामने नहीं जाएगा। यदि आपकी ग्रेजुएशन में सत्तर पचहत्तर परसेंट है तो आप लोग जो है निश्चित तौर पर अंदर हैं। जिनके ग्रेजुएशन में पचपन परसेंट है, पचास परसेंट है, बावन परसेंट है, पैंसठ परसेंट है, साठ परसेंट है, यहाँ पर एक एक नंबर के ऊपर मार्जिनली यहाँ पर फाइट होने वाली है। इसलिए मेरा ये मानना है कि थोड़ा सा जिनके ग्रेजुएशन में कम परसेंटेज है उनको ज़्यादा अंकों की ज़रूरत होगी, उनको 130 की ज़रूरत पड़ेगी। इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखें। यदि किसी के ग्रेजुएशन में कम है तो उनको 130 अंकों की ज़रूरत पड़ेगी। यदि ग्रेजुएशन में किसी के आ, अब यहाँ पर एक चक्कर ये भी है कि जिसके ग्रेजुएशन में अच्छी परसेंटेज है, हम लोग ये मान के चलते हैं कि वो होशियार तो है ही, तो उसके यहाँ भी ज़्यादा नंबर आए होंगे, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है, प्रतियोगी परीक्षाओं का नेचर अलग होता है। तो ये बिल्कुल भी हम लोग इस चीज़ को लेकर के कह नहीं सकते कि ये बात जो है शत प्रतिशत सही है।
मैं बात करूँ करूँ ओबीसी की बात हम लोग कर चुके हैं। ओबीसी का Cut off जो है जनरल से दो तीन नंबर आप लोग कम कर लें। और अब बात पुनः वहीं एस टी एस सी के ऊपर आकर के टिकती है और इनके Cut off के ऊपर मैं ये चर्चा करना चाहूँगा फिलहाल एस टी एस सी के Cut off के ऊपर कि 115 से 125 की रेंज में यदि आप लोग हो तो सिलेक्शन होने के चांसेज अच्छे खासे हैं यदि आपके ग्रेजुएशन में 60 परसेंट से ज़्यादा है तो। जनरल में मैंने कहा था कि ये जो ग्रेजुएशन की परसेंटेज है वो 70 परसेंट से ज़्यादा होनी चाहिए, ये Cut off जो है 125 से 130 होना चाहिए। ये रेंज यहाँ का घट करके जो है 115 के आसपास रह जाती है। आप सबको पता है कि 120 क्वेश्चन पर 80 परसेंट बन रही है और 80 परसेंट किसी भी कंपटीशन में बनाना बहुत आसान नहीं होता है। और 80 परसेंट का मतलब यह है कि आपके यहाँ से 72 मार्क्स उठाए जाएंगे और 72 के बाद यदि आपकी 60 परसेंट है तो 10 परसेंट यहाँ से तो प्लस सिक्स यानी 78 परसेंट आपकी हो गई। तो ये जो है पैटर्न जो अपनाया गया है यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि पैटर्न जो अपनाया जाएगा वो थर्ड ग्रेड टीचर का वो क्या रहेगा। देखिए थर्ड ग्रेड टीचर में जो सॉरी यहाँ पर जो प्राथमिक और प्राथमिक शिक्षक और उच्च उच्च प्राथमिक जो शिक्षक हैं, आज ही माननीय डोटासरा जी ने कहा है कि साहब थर्ड ग्रेड यूज नहीं करना है। हालांकि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, शिक्षक जो है शिक्षक होता है, आ, हम लोग उनके इसी सम्मान से देखते हैं। आ, फिर भी यदि जो ग्रेड थर्ड से लगता है कि एक मानसिक तौर पर उतना अच्छा शब्द नहीं है, साइकोलॉजिकल कोई असर डालेगा, तो इसमें प्राथमिक और उच्च प्राथमिक शब्द का इस्तेमाल किया जा सकता है। ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पर थोड़ा सा इस बात के ऊपर भी कि यदि Cut off जो है इतना रहेगा तो आपके जो सिलेक्शन का क्राइटेरिया है वो क्या रहेगा। देखिए 90 परसेंट वेटेज जो है आपका रहेगा REET का और 10 परसेंट जो वेटेज है वो आपका रहेगा ग्रेजुएशन का। यानी जितने भी आपके नंबर आए हैं उसका 90 परसेंट ले लें और यहाँ से आप लोग 10 परसेंट ले लें और वो आपका वो रहेगा Cut off. और ये वैकेंसी कब तक आ सकती है इसके ऊपर भी मैं आप लोगों को चर्चा करके बता दूं। देखिए मेरा ये मानना है कि संभवतया नेक्स्ट वीक जिस तरीके से जिस गति से ये मामला आगे बढ़ रहा है उस तरीके से मुझे ऐसा लगता है कि 15 तक ये विज्ञापन आए, 30 तक फॉर्म मांगे जाएं, दिसंबर में ये प्रक्रिया पूरी कराई जाए और जनवरी से फरवरी के दरमियान आप लोगों का पदस्थापन करवाया जाए। ये एक मोटा मोटा आइडिया है और मुझे ऐसा लगता है कि इसी पैटर्न के ऊपर डोटासरा जी काम कर रहे हैं। और हालांकि लोगों ने उनके खूब मीम्स बनाए हैं, मजाक बनाए हैं, लेकिन इतनी बड़ी परीक्षा एक प्रकार से कराना और उसको संपन्न करा करके और इतनी बड़ी भर्ती को पूरा कराना एक प्रकार से एक युद्ध स्तर का कार्य होता है। मैं यहाँ पर सरकार की बड़ाई नहीं करूँगा, सरकार को जांच का थोड़ा सा इंतजार मेरा भी मानना है कि करना चाहिए था, लेकिन चूंकि अब ये रिजल्ट घोषित हो चुका है तो इन बातों के ऊपर ज़्यादा चर्चा करने के बजाय जो बच्चे पास हो रहे हैं उनको इस बात पर फोकस करना चाहिए कि उनके डॉक्यूमेंट्स पूरे हों। और जो लोग नहीं हो पा रहे हैं, देखिए आप लोग सी टेट की तैयारी करें जो रेगुलर हो रही है। आप लोग जो हैं अभी कांस्टेबल है, इसके बाद बीडीओ है, तो राजस्थान में रेगुलर बेसिस पर भर्तियां आ रही हैं, आप लोग उनकी तैयारी करें। फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड की भर्ती आ रही है और बहुत बड़ी भर्ती है, सोलह हज़ार शिक्षकों की भर्ती इसके अतिरिक्त होनी है, इकतीस हज़ार के अतिरिक्त, ध्यान रहे। तो लगभग फोर्टी सेवन थाउजेंड तो डायरेक्ट जो है आ, हमारे फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ग्रेड में जो है भर्ती होने वाली है। तो आप लोग जो है खुद को ये ना मान के चलें कि आप लोग अभी नौकरी से बाहर हुए हैं या बेरोज़गार रह गए हैं। आप लोग यदि अपनी तैयारी कंटिन्यूस करोगे तो कहीं ना कहीं आपको जॉब में आने के आसार रहेंगे। और रही बात एक प्रकार से बेरोज़गार रहने की या दूसरी, तो लगभग पच्चीस छब्बीस लाख फॉर्म और इकतीस हज़ार वैकेंसी, तो ये तो संभव नहीं था कि सारे लोग पास हो जाते, Cut off भी ऊंचा रहता ही। तो इस वास्तविकता से खुद को आप लोग एक प्रकार से ये मान के चलें, अवगत रखें खुद को और भ्रम में नहीं रहें। और आप सभी को शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट. और प्लीज़ अपना जो है कॉन्फिडेंस लेवल अप रखें, खुद को मोटिवेटेड रखें और आगामी कंपटीशन की तैयारी आप लोग करते रहें। Thank you so much.